जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका Vijaypath Defence Education में। आज हमारा क्लास 14 है HP Police Daily Mix GK की। इस वीडियो में टॉप 15 प्लस क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो कि आपके हिमाचल exam के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे। एचपी पुलिस हमारी ये सीरीज़ चली है जिसका आज क्लास 14 है। आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं यहाँ पर लेके आया हूँ, जिसमें एचपी पुलिस exam के लिए एचपी जीके, इंडिया जीके और साथ में हम कुछ जनरल साइंस के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो कि आपके exam के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। आपके लिए टारगेट या मिशन रहेगा 2021, जिसमें आपको exam को क्रैक करना ही है। सो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, हमारा बेसिक फाउंडेशन का कोर्स भी स्टार्ट हो चुका है जो कि एक साल का रहेगा और कवर करवाएगा आपके आने वाले सभी स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट exam को। आप अपनी तैयारी इसमें बिल्कुल बेसिक के साथ स्टार्ट कर सकते हैं। डेली हमारी सिक्स आवर्स की क्लास रहेगी इसमें। इसमें आपको मिलेंगी online test series, special notes और books. So hundred percent sure success के लिए आप हमारा बेसिक फाउंडेशन का कोर्स ज़रूर ज्वाइन करें Vijaypath Defence Education में। अभी तक अगर आपने हमारे पार्ट थर्टीन तक की वीडियो नहीं देखी है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक मिल जाएगा, या फिर प्लेलिस्ट या फिर ऊपर आई बटन पे इसका लिंक मिल जाएगा, जहां से आप इनके पार्ट थर्टीन तक वीडियो को देख सकते हैं। सो फर्स्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, पुस्तक द वंडरलैंड हिमाचल प्रदेश किसके द्वारा लिखी गई है? इस वीडियो का सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बुक से रिलेटेड। पुस्तक द वंडरलैंड हिमाचल प्रदेश सबसे इंपॉर्टेंट बुक है हिमाचल प्रदेश में, काफ़ी हद तक ये रीड की जाती है exam के लिए और ये लिखी गई है जगमोहन बलोखरा के द्वारा। अगर आप किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो आपको इस बुक का नेम पता ही होगा, द वंडरलैंड हिमाचल प्रदेश जगमोहन बलोखरा के द्वारा लिखी गई है। और exam point of view से काफ़ी इंपॉर्टेंट बुक्स है ये, जिसमें एच पी जी के जो है वो काफ़ी हद तक डीपली बताया गया है। नेक्स्ट वन है, मदर टेरेसा को नोबेल पुरस्कार किस वर्ष मिला था? तो मदर टेरेसा को नोबेल पुरस्कार दिया गया था शांति के लिए, मतलब कि पीस के लिए, जो कि पूरे विश्व का सबसे बड़ा पुरस्कार होता है नोबेल पुरस्कार, जिसको अल्फ्रेड नोबेल की याद में 1901 में स्टार्ट करवाया गया था और 1989 में जो है वो मदर टेरेसा को नोबेल पुरस्कार मिला था। 1989 में एक और चीज़ आपको ध्यान में रखनी है, 1989 में जो धर्मशाला में जो दलाई लामा है उनको भी 1989 में ही शांति के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया था। एक और नोबेल पुरस्कार से सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन ध्यान में रखना है कि हाल ही में, मतलब कि भारत को कब नोबेल पुरस्कार मिला था? सबसे लेटेस्ट की बात करें तो 2019 में, 2019 में जो है वो अभिजीत बनर्जी को जो है वो नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था, जिनको कि इकोनॉमिक्स के लिए ये दिया गया था, मतलब कि अर्थशास्त्र के लिए उनको नोबेल पुरस्कार दिया गया था। उसके बाद अभी तक भारत को 2019 के बाद अभी तक नोबेल पुरस्कार नहीं मिला है। नेक्स्ट वन है, पांच सितारों वाला राष्ट्रीय ध्वज किस देश का है? तो पांच स्टार वाला जो नेशनल फ्लैग है वो है चीन का।
नेक्स्ट वन है, मनुष्य के रंग, मनुष्य का रंग किस पिगमेंट के कारण सांवला या गोरा होता है? जैसे ह्यूमन का जो है वो किस पिगमेंट के कारण होता है, तो वो पिगमेंट होता है मेलानिन। जैसे कि हीमोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन से जो है वो हमारे ब्लड का कलर लाल होता है, क्लोरोफिल से पत्तों का कलर जो है वो हरा होता है, वैसे ही मेलानिन के कारण जो है वो ह्यूमन का कलर सांवला या गोरा होता है। नेक्स्ट वन है मानव लार, जिसको कि सलाइवा के नाम से जानते हैं, उसका पीएच मान कितना होता है। पीएच का मतलब होता है पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन, जिससे से हमें ये पता चलता है कि कोई चीज़ एसिडिक है, बेसिक है या फिर न्यूट्रल है। तो ह्यूमन लार जो है मतलब कि सलाइवा, उसका जो पीएच मान होता है वो होता है 7.4, और अगर 0 या 7 से बीच वैल्यू हमारी वेरी करती है तो उसको कहते हैं एसिड। प्रॉपर वैल्यू 7 अगर रहती है तो उसको कहते हैं न्यूट्रल, और अगर 7 से आगे कोई वैल्यू चली जाती है तो उसको बोलते हैं बेस। तो हमारा जो सलाइवा होता है वो हमारा हल्का सा बेसिक की फॉर्म होती है। नेक्स्ट वन है, धर्मशाला में मुख्य रूप से कौन सी दो झीलें हैं? तो धर्मशाला में मुख्य रूप से दो झीलें हमारी नेचुरल झीलें हैं। सबसे पहली है हमारी डल झील और दूसरी है करेरी झील, जो कि डिस्ट्रिक्ट Kangra के धर्मशाला में ये पड़ती हैं। और धर्मशाला जो है ये हिमाचल की दूसरी राजधानी भी से बोला जाता है। एक हमारी डल झील है जो कि हमारी पड़ती है धर्मशाला में, और दूसरी है लामा डल झील जो कि हमारी कहाँ पड़ती है, डिस्ट्रिक्ट चंबा में। नेक्स्ट वन है, तेरहवीं विधानसभा में सबसे ज़्यादा उम्र के विधायक कौन है? तो जो हमारी 2017 में जो सरकार आई थी, जयराम सरकार, जो कि हमारी तेरहवीं विधानसभा थी, उसमें सबसे ज़्यादा की उम्र के विधायक जो थे वो थे वीरभद्र सिंह, मतलब कि अभी वर्तमान में वो विधायक हैं शिमला ग्रामीण के। और इनके जो बेटे हैं विक्रम आदित्य, वो सबसे आ, कम उम्र के विधायक जो हैं वो बने हैं। और वीरभद्र सिंह जी जो हैं वो छः बार हिमाचल के मुख्यमंत्री रह चुके हैं। नेक्स्ट वन है, हिमाचल प्रदेश सेना प्रशिक्षण कमान का मुख्यालय कहाँ है? तो Army ट्रेनिंग सेंटर जो है ये हमारा हिमाचल में पड़ता है, डिस्ट्रिक्ट शिमला में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मशरूम सिटी के नाम से किस जिले को जाना जाता है? तो हिमाचल जीके का ही ये क्वेश्चन है। मशरूम सिटी के नाम से डिस्ट्रिक्ट सोलन को जो है वो जाना जाता है। मशरूम सबसे ज़्यादा जो है वो सोलन में उगाया जाता है। सिरमौर की बात करें तो सिरमौर में जो है वो अदरक सबसे ज़्यादा उगाया जाता है। और अंगूरों की भूमि रिब्बा को बोला जाता है, जो कि हमारी पड़ती है डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में। नेक्स्ट वन है, हिमाचल प्रदेश का सबसे ज़्यादा लघु उद्योग इकाइयों वाला जिला कौन सा है? तो सबसे ज़्यादा जो फैक्ट्रीज लगाई गई हैं लेकिन लघु उद्योग की, मतलब कि छोटी-छोटी फैक्ट्रियाँ जो हैं वो सबसे ज़्यादा जहाँ पर लगाई गई हैं वो है हमारा डिस्ट्रिक्ट Kangra. और अगर वैसे सबसे ज़्यादा फैक्ट्रीज़ की बात करें तो वो है हमारा बद्दी।
जो कि हमारा सोलन सिरमौर में पड़ता है। और बद्दी को जो है वो इंडस्ट्रियल हब के नाम से जाना जाता है, मतलब कि एशिया का सबसे बड़ा जो इंडस्ट्रियल हब है वो जाना जाता है बद्दी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाभारत के रचयिता कौन है? तो महाभारत को जो है वो जय संहिता के नाम से भी जाना जाता है, इसका दूसरा नाम है, जो कि विश्व का सबसे बड़ा महाकाव्य है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और इसके जो रचयिता थे, इनकी जो रचना की गई थी वो की गई थी व्यास जी के द्वारा। नेक्स्ट वन है, भारतीय मुद्रा की छपाई किसके द्वारा की जाती है? तो भारत में जितने भी नोटों की छपाई होती है ये की जाती है आरबीआई के द्वारा, जो कि है हमारा भारतीय रिजर्व बैंक। और इसमें सिर्फ और सिर्फ जो है वो नोट को ही शामिल किया जाता है, बाकी इसमें जितने भी कॉइन हैं या फिर एक रुपये का जो नोट है वो आरबीआई के द्वारा छापा नहीं जाता है। नेक्स्ट वन है, तेलंगाना भारत का राज्य कब बना? सबसे लेटेस्ट जो हमारी स्टेट बनाई गई है पूरे भारत की वो है तेलंगाना, जो कि आंध्र प्रदेश से टूटकर बना था। इसकी राजधानी हैदराबाद है और 2 जून 2014 को जो है ये भारत का नया राज्य बना था, जो कि बना रहेगा हमारा 2 जून 2024 तक। 10 साल के लिए इसको बनाया गया है। 10 साल के बाद जो है या तो इसको फिर से आंध्र प्रदेश में मर्ज कर दिया जाएगा या फिर इसी को ही नया एक स्टेट घोषित किया जाएगा। नेक्स्ट वन है, किडनी में पथरी किससे बनी होती है? तो गुर्दे में जो पथरी होती है वो किससे बनी होती है? क्या उसमें कौन सा उसमें मटेरियल होता है? वो तो वो कैल्शियम ऑक्सलेट की बनी होती है, जिसका कि फॉर्मूला होता है C A C two O four, C A C two O four. Calcium oxalate की जो है वो ये पथरी बनी होती है, जो कि काफ़ी हार्ड होती है। लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, किंग ऑफ केमिकल के नाम से किसे जाना जाता है? तो एच टू एस ओ फोर को किंग ऑफ केमिकल के नाम से जाना जाता है, जिसको कि रसायनों का सम्राट कहा जाता है। और एच टू एस ओ फोर का नाम है सल्फ्यूरिक एसिड। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और अपने फ्रेंड्स में शेयर करें। व्हाट्सएप ग्रुप के साथ ज़रूर जुड़ें, जिसमें आपको डे टू डे के current affair, HP police जी के नोट्स, स्टडी मटेरियल, साथ में आपको जॉब अलर्ट प्रोवाइड करवाया जाता है। सो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक मिल जाएगा, जहां से आप इसको इजीली ज्वाइन कर सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, अपने फ्रेंड्स में शेयर करें। और हमारा हिमाचल पुलिस का एडवांस बैच स्टार्ट हो चुका है एचपी पुलिस का, जिसको आप मिशन 2021 अपने लिए बनाएं, क्योंकि आपको 2021 में एचपी पुलिस का एग्ज़ाम क्रैक करना ही है। सो आप इसको Vijaypath Defence Education में ज्वाइन कर सकते हैं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स में। मिलेंगे जल्दी ही नेक्स्ट पार्ट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।